हेलो दोस्तों, मैं हूँ निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। लंच हो या डिनर, लगभग एक टाइम तो हर कोई चावल खाना पसंद करता है, लेकिन बहुत बार होता है कि चावल बच जाते हैं तो ऐसे में चावलों को फेंकने के बजाय हम चाहते हैं कि उनको दोबारा इस्तेमाल कर लिया जाए। तो आज एक ऐसी ही बचे हुए चावलों की आसान सी रेसिपी मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ, जो बनाने में भी आसान है और स्वाद भी इसका लाजवाब है। तो चलिए दोस्तों, ये बचे हुए चावलों का मज़ेदार नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। लेकिन रेसिपी शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक, कमेंट और शेयर करना भी ना भूलें। बचे हुए चावलों का चटपटा नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं बचे हुए चावल। तो तकरीबन दो कप मैंने बचे हुए चावल लिए हैं। तो चावल जितने बच जाएं, कम या ज़्यादा, उसके अकॉर्डिंग आप चावलों की मात्रा ले सकते हैं। तो यहाँ पर चावल हैं वो हमने बचे हुए लिए हैं। तो ये ठंडे हैं, यानी रूम टेम्परेचर पर है, मैंने इनको गर्म नहीं किया है। यदि आप ताज़ा चावल से ये नाश्ता बनाना चाहते हैं तो जो चावल हों वो ठंडे होने चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं होने चाहिए। अब चावलों के साथ ही इस नाश्ते को और भी अच्छा टेस्ट देने के लिए हम डालेंगे इसके अंदर आलू। तो दो मीडियम साइज़ के उबले हुए मैंने आलू लिए हैं और आलूओं को इस तरह हम कद्दूकस से कद्दूकस कर लेंगे, जिससे इसके बड़े टुकड़े ना रहें। और चाहें तो आप कच्चे आलूओं को भी इस तरह कद्दूकस करके डाल सकते हैं। तो दो उबले हुए आलू हमने ऐड कर लिए हैं और इसी के साथ हम ऐड करेंगे इसके अंदर दो मीडियम साइज़ के मोटे कटे हुए प्याज। साथ ही ऐड करेंगे इसमें एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक छोटा चम्मच अदरक और लहसुन को क्रश करके मैंने लिया है। साथ ही चुटकी भर हींग ऐड करेंगे। और अब बाइंडिंग के लिए हम इसमें डालेंगे बेसन। तो यहाँ पर बेसन की मात्रा हम एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, जितनी ज़रूरत लगी उतनी ही डालेंगे। तो लगभग तीन से चार चम्मच मैं भी डाल रही हूँ। यदि ज़रूरत होगी, यानी ये मिश्रण बाइंड नहीं होगा, तो हम बेसन और इस्तेमाल कर लेंगे। अब इसके अंदर कुछ मसाले डाल लेते हैं। तो मसालों में लेंगे एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर। खट्टेपन के लिए हम डालेंगे इसके अंदर एक छोटा चम्मच आमचूर का पाउडर। लास्ट में ऐड कर लेते हैं इसमें गरम मसाला। तो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ टाटा संपन्न का गरम मसाला, जो शेफ़ संजीव कपूर द्वारा एक खास रेसिपी से तैयार किया जाता है। टाटा संपन्न मसालों की खास बात यह है कि ये प्राकृतिक तेलों से भरपूर साबुत मसालों से बने होते हैं, जो मसालों का स्वाद तो बढ़ाती ही है, हमारी हेल्थ के लिए भी फ़ायदेमंद होते हैं। तो आधा छोटा चम्मच हमने गरम मसाला ऐड कर लिया है और अब इसमें डालेंगे हम स्वाद के अनुसार नमक।
और लास्ट में ऐड कर लेते हैं बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती। तो खूब सारी बारीक कटी हुई धनिया पत्ती आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और अभी हरी प्याज का भी सीज़न है तो आप बारीक कटे हुए हरी प्याज भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। या और भी कोई सब्जियाँ आप इसमें ऐड करना चाहें तो वो भी मिला सकते हैं। तो पहले हम एक Spatula से हल्के हाथों से इसे मिक्स कर लेते हैं। अब यहाँ पर एक बार मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, हाथों से इस मिश्रण को ऐसे जोड़ लेंगे। तो काफ़ी अच्छे से ये बाइंड हो जाता है क्योंकि चावलों में ऑलरेडी काफ़ी स्टार्च होता है और हमने इसमें बेसन भी डाल दिया है। अब यदि इस स्टेज पर आपको लगे कि ये जो मिश्रण है वो थोड़ा गीला रह गया है तो आप इसमें थोड़ा सा बेसन और डाल सकते हैं। ये मिश्रण बनाते समय हमें चावलों को बहुत ज़्यादा प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है, यानी उन्हें तोड़ने की ज़रूरत नहीं है या आपको पहले से ही उन्हें ग्राइंड करने की ज़रूरत नहीं है। जब ऐसे हम पकौड़े बनाएंगे तो ये इजीली इस तरह से मैश हो जाएंगे। तो ये देखिए अच्छे से डो फॉर्म में आ गया है। तो हाथों को वॉश करके तेल से ग्रीस कर लेते हैं इन्हें। और अब हम इसे छोटी-छोटी बॉल बनाएंगे। तो इस तरह थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेते हुए मैं छोटी-छोटी बॉल इसके बना रही हूँ। तो देखिए इस तरह आप चाहें तो गोल शेप में इससे स्नैक्स बना सकते हैं और यदि गोल शेप ना देना चाहें तो इन्हें फिंगर शेप में भी बना सकते हैं और चाहें तो टिक्की शेप में भी आप इन्हें बना सकते हैं। तो क्योंकि हमने इसमें बेसन डाल दिया है और चावलों में भी स्टार्च होता है तो बहुत ही अच्छे से सारी चीज़ें बाइंड हो जाती हैं, तो कोई भी शेप आप इन्हें इजीली दे सकते हैं। तो इस तरह मैंने ये एक फिंगर शेप तैयार कर ली है। तो जो शेप बनाना आपको ईजी लगे, अच्छी लगे, वो शेप आप तैयार कर सकते हैं। और यदि चाहें तो दोनों शेप ही आप नहीं बनाना चाहते हैं क्योंकि ये थोड़ी सी टाइम टेकिंग प्रोसेस हो जाती है, तो इस तरह से बस मिश्रण को हाथों में सेट कर लें तो हल्का सा और फिर इन्हें फ्राई कर लें। तो मैंने इनसे गोल बॉल बनाकर तैयार कर ली हैं और यहाँ पर तेल चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। तो मीडियम हॉट ऑयल में इन बॉल्स को अब फ्राई कर लेंगे। तो जब मैंने एक बैच बनाया तो साइड बाय साइड हम दूसरी बॉल्स तैयार कर लेंगे, तो इससे हमारा समय भी बचेगा और सुंदर सुंदर क्रिस्पी बॉल्स बनकर तैयार होंगी। आप चाहें तो इन बॉल्स को एक साथ ही फ्राई कर सकते हैं या इन्हें डबल फ्राई भी कर सकते हैं, यानी इनको एक बार आप फ्राई करके रख दें और बाद में यदि इन्हें बनाना चाहें या सर्व करना चाहें तब उन्हें दोबारा फ्राई कर लें। तो मैं आपको दोनों तरीके से बता देती हूँ। तो आप देख सकते हैं ये हाफ फ्राई हो चुकी है, अच्छा गोल्डन कलर इनका आ गया है। तो इन बॉल्स को हम निकाल कर बाहर रख देते हैं। तो डबल फ्राई करने से क्या होगा कि ये जो बॉल्स होंगी वो और भी ज़्यादा क्रिस्पी हो जाती हैं। तो ये बैच मैंने निकाल लिया है, इन्हें हम साइड में रख देंगे और अब पैन के अंदर हम दोबारा दूसरा बैच फ्राई कर लेंगे। इन बॉल्स को हम हाफ फ्राई नहीं करेंगे बल्कि फुल फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए बढ़िया गोल्डन कलर आ गया है। ये कलर देखने में तो सुंदर लगता है, लेकिन इससे जो बॉल्स होती हैं वो ज़्यादा क्रिस्पी नहीं रहती हैं। तो इस वजह से इनको अच्छा लाल होने तक आप फ्राई करें तो ये बहुत ही ऊपर से क्रिस्पी हो जाती हैं, अंदर से सॉफ्ट रहती हैं। तो ये बैच भी हमने फ्राई कर लिया है, इन्हें मैंने पूरा फ्राई कर लिया है।
तो इन्हें भी निकाल लेते हैं। इन्हें निकाल कर हम साइड में रख देते हैं और क्योंकि तेल अभी गर्म है तो हम क्या करेंगे कि जो बॉल्स हमने हाफ फ्राई की थी उन्हें दोबारा इस तेल के अंदर डाल लेते हैं। अब क्योंकि ये पहले से ही हाफ फ्राई हो चुकी हैं तो इस स्टेज पर अब इन्हें फ्राई होने में यानी क्रिस्पी होने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है, फटाफट से ही ये लाल लाल हो जाती हैं। अब ये बॉल्स भी अच्छी लाल लाल हो गई हैं, काफ़ी क्रिस्पी हो गई हैं, तो हम इन्हें भी बाहर निकाल लेते हैं। तो ये नाश्ता बनाने में भी आसान है और झटपट बनकर तैयार हो जाता है। तो यदि आप लंच में चावल बनाते हैं और चावल कभी बच जाएं तो शाम के समय जब छोटी मोटी भूख लगे तो आप झटपट ये स्नैक्स बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो बस इसी तरह से सारी बॉल्स मैंने बनाकर तैयार कर ली हैं। इन्हें एक अब्सॉर्बेंट पेपर पर निकालते जाएंगे। तो देखने में भी ये काफ़ी सुंदर लग रही हैं और इसका टेक्सचर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए कितनी गोल गोल सुंदर बॉल बनी है। इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट हमने डाले हैं वो बहुत ही सिंपल हैं, लेकिन सिंपल होने के बावजूद सबका अपना अपना टेस्ट आता है जो इसमें बहुत ही लाजवाब लगता है। तो ये हमारा बहुत ही क्रिस्पी चटपटा स्नैक्स बनकर तैयार है। तो दोस्तों, अब जब भी चावल बच जाएं तो आप उनका इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार होती है। तो आप एक बार ज़रूर से ये रेसिपी ट्राई करें और कैसे बने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यदि आज का ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक रखें अपना ढेर सारा ख्याल।